Hello everyone, guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. तो दोस्तों number system की धांसू शुरुआत हमने की है, काफ़ी चीज़ें हम देख चुके हैं, लेकिन अब मैंने जैसे कहा एग्जाम ओरिएंटेड टॉपिक स्टार्ट हुए थे पिछले क्लास से, तो आज का भी जो टॉपिक है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। आप कैट बोल लो या ओमेट बोल लो, दोनों के लिए। सो टॉपिक का नाम है दोस्तों unit digit theorem. तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं हम number system का ये बेहतरीन टॉपिक unit digit theorem. तो ये number system arithmetic की दुनिया फाउंडेशन आप देख चुके हो, number system की दुनिया का ये लेक्चर नंबर फोर्थ है और पूरा ध्यान देना गाइज, इतनी शानदार ट्रिक है इसमें सब बताऊंगा। तो पहले तो हम कंसेप्ट और ट्रिक देखेंगे कि कैसे हम unit digit फाइंड करते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन का नेचर मैं आपको बताऊंगा और फिर कैसे हम unit digit फाइंड करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा और फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चन हम देखेंगे, ठीक है। तो यस, बिना किसी देरी के गाइज सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि क्वेश्चन की वैरायटी क्या है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो सिंपल आपको यहाँ पे बड़े-बड़े एक्सप्रेशन दिए जाएंगे, लेकिन कभी भी क्वेश्चन पूरा सॉल्यूशन नहीं पूछेगा, वो पूछेगा find unit digit, find last digit. तो unit digit से तो आपको रूबरू आप हो ही unit digit से। unit digit मतलब क्या होता है, लास्ट डिजिट, है ना। हमने लास्ट जब हमने वो प्लेस वैल्यू ये सब देखा था तो मैंने बताया भी था इसको unit digit और हमें बचपन से पता है, इसको टेंस प्लेस बोलते हैं, इसको हंड्रेड प्लेस, इसको थाउजेंड प्लेस एंड सो ऑन। बाकी हमें मतलब नहीं, हमें मतलब है सिर्फ इस लास्ट डिजिट से। इसको बोला जाता है unit digit, लास्ट डिजिट। तो जब भी क्वेश्चन आपको बड़ा सा एक्सप्रेशन देगा और उसका आपको जो भी आंसर आएगा, मैं जैसे बोल रहा हूँ उसको आंसर से मतलब नहीं है, जो भी आंसर आएगा वो रहने दो साइड में, वो बोलना चाहता है कि भाई उस पूरे आंसर का आखिरी डिजिट क्या, लास्ट डिजिट क्या, वो क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता है। फॉर एग्जांपल 45 इंटू 32, इसको अगर क्वेश्चन बोलेगा find unit digit of this expression, तो क्वेश्चन आपको ये पूरा मल्टीप्लाई करने नहीं बोल रहा है, वो आपको क्या बोल रहा है कि बस इसका unit digit क्या। तो आप चाहे तो इसको पूरा मल्टीप्लाई करके आखिरी में क्या डिजिट आ रहा है वो बता सकते हो, है ना। आखिरी में क्या डिजिट आ रहा है वो आप बता सकते हो इसको पूरा मल्टीप्लाई करके। जैसे कि 45 टू ज़ार 90, तो यहाँ जीरो आ गया, 9 is the carrier, 45 three jar 135, 135 plus 9 144, तो 1440 आंसर आया। लेकिन जैसे मैंने कहा उसको पूरे आंसर से मतलब नहीं है, उसको सिर्फ लास्ट डिजिट चाहिए, तो लास्ट डिजिट आया जीरो। तो बट गाइज क्या ये जीरो बोलने के लिए इतना पूरा मल्टीप्लाई करना जरूरी था? पूरा मल्टीप्लाई करना जरूरी था? बिल्कुल जरूरी नहीं था। अगर क्वेश्चन आपको 45 इंटू 32 बोल रहा है तो और उसने आपको बोला है what is the last digit of this expression, what is the unit digit of this expression, तो आपको सिर्फ अगर unit digit बोला है तो ये unit digit theorem का कंसेप्ट आपको बोलता है कि आपको भी सिर्फ unit digit से मतलब होना चाहिए। अगर क्वेश्चन को उससे मतलब है तो आप क्यों फालतू बातों में उलझ रहे हो पूरा आंसर निकालने के चक्कर में, है ना। तो आपको सिंपली unit digit से मतलब होना चाहिए। जैसे कि इस नंबर का unit digit 5 है, इसका 2 है, तो बस 5 इंटू टू करो 10। 10 में भी आपको सिर्फ क्या लिखना है, unit digit.
मतलब अगर आपका आंसर उस मल्टीप्लिकेशन का आंसर अगर टू डिजिट या उससे बड़ा आ रहा है तो आपको उसमें भी सिर्फ unit digit लिखना है। सिंगल डिजिट आया तो टेंशन नहीं, जैसे कि 44 फोर इंटू ट्वेंटी टू। अगेन इसमें आपको देखना है कि इस मल्टीप्लिकेशन के बाद जो भी आंसर आएगा उसका unit digit क्या है ना, तो सबको मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं, आप सिर्फ क्या करो, इसका यूनिट प्लेस फोर, इसका टू, दोनों को मल्टीप्लाई कर लो एट, खत्म। जो भी आंसर आएगा डेफिनेटली लास्ट डिजिट एट रहेगा। यहाँ जो भी आंसर आएगा लास्ट डिजिट जीरो रहेगा। Five into two ten, ten में भी यूनिट प्लेस कौन है, जीरो। तो ये है unit digit theorem. अच्छा सॉरी, ऐसे क्वेश्चन आएंगे? नहीं, ऐसे क्वेश्चन तो नहीं आएंगे। क्वेश्चन में बहुत चैलेंजेस आने वाले हैं और उसके लिए आपको ट्रिक सीखना है, लेकिन क्वेश्चन का थीम यही है। इसी तरह वो बड़े बड़े एक्सप्रेशन देगा, ये तो बहुत हलवे एक्सप्रेशन थे, लेकिन बड़े बड़े एक्सप्रेशन देगा और फाइनली पूछेगा यही चीज़ कि बताओ इस पूरे एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के बाद जो भी आंसर आएगा उसका लास्ट प्लेस क्या, उसका unit digit क्या, दैट्स इट। तो गाइस देख लो, जैसे forty five into one thirty three, seventy nine, forty two, one nine seven six, one eighty three, one nine nine nine, ये एक्सप्रेशन आपको दे दिया। और क्वेश्चन बोल रहा है बताओ इस पूरे एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के बाद जो भी बड़ा सा लंबा चौड़ा आंसर आएगा उसमें लास्ट प्लेस क्या। तो दोस्तों अगेन अभी आपने जो देखा, अभी आपने जो किया था वो सिर्फ दो नंबर के लिए किया था, लेकिन ऐसे अनगिनत नंबर है तो भी आप कर सकते हो। सिंपली क्या करना है, सारे नंबर से हमें मतलब नहीं, हमें मतलब है सिर्फ unit place, unit place, unit place. Unit digit theorem ने हमें ये सिखा दिया है कि अगर हमें सिर्फ unit digit निकालना है तो हमें मतलब होना चाहिए यूनिट प्लेस से, और बस इनका मल्टीप्लिकेशन। अगर मल्टीप्लिकेशन सिंगल डिजिट आ रहा है तो बहुत बढ़िया, अगर वो दो या उससे बड़ा डिजिट का आ रहा है तो उसमें भी आपने क्या लिखना है, unit digit. तो जैसे guys three into nine sixty three है ना, sorry twenty seven, nine three jar twenty seven, तो ट्वेंटी सेवन में भी आप क्या लिखोगे, सिर्फ सेवन, ओनली सेवन। सर टू का आ गया, टू को कैरियर लेंगे नहीं, टू गया, बस भूल जाओ उसको, है ना। तो आपको three into nine twenty seven सिर्फ सेवन लिखो। अगले देखो अगला यूनिट प्लेस कौन है, फोर्टी टू का यूनिट प्लेस है two, one nine seven six का six, six into two twelve, आप क्या लिखोगे सिर्फ टू। अगेन इनके बीच में क्या है, मतलब आपने इन दोनों की एक पेयर बनाई, इन दोनों की बनाई, इन दोनों की बना लो, है ना। और इनके बीच में क्या है, मल्टीप्लिकेशन, कैरी कैरी फॉरवर्ड करो ये साइन, है ना। अगेन यहाँ यूनिट प्लेस है थ्री, यहाँ है नाइन, अगेन कितना हुआ ट्वेंटी सेवन, यहाँ लिख लोगे सेवन। अगेन इन दोनों के बीच में क्या है, मल्टीप्लिकेशन, कैरी फॉरवर्ड करो। तब तक करते रहो जब तक एक सिंगल डिजिट का वैल्यू ना मिले, एक single value with single digit, single digit की वैल्यू ना मिले तब तक करते रहो। अभी भी देखो यहाँ पे एक दो तीन वैल्यूज है सिंगल डिजिट की, हमें सिंगल डिजिट की सिंगल वैल्यू चाहिए। तो देख लो again same process, seven into two fourteen, fourteen में भी हम क्या लिखेंगे, सिर्फ फोर। अब गाइज यहाँ तो पेयर बन गई, यहाँ पेयर नहीं बन रही है, सिंगल है, तो उसको as it is carry forward करेंगे, as it is carry forward and four into seven twenty eight, और ट्वेंटी एट में भी यूनिट प्लेस कौन है, एट। तो गाइस सो बात की एक बात, जब मैं इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करूंगा, आप चाहे तो कैलकुलेटर निकालना, ट्राई करना, इस एक्सप्रेशन का बड़ा सा लंबा चौड़ा आंसर आएगा, लेकिन उस आंसर का यूनिट प्लेस पक्का एट रहेगा।
उस आंसर का यूनिट प्लेस पक्का एट रहेगा। ये हमें पता चल गया unit digit theorem से। सर ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ऐसे भी नहीं आएंगे, और भी हेवी क्वेश्चन है, बट वो समझने के लिए थोड़ा स्टेप बाय आपको ऊपर लेकर जाना जरूरी है, जो मैं कर रहा हूँ, है ना। तो पहले दो दो नंबर्स में आपने देखा, अब इतने नंबर्स में देखा, एक दो तीन चार पाँच छः, दो दो की पेयर बनाई। अच्छा, आप मैं सोच रहा होगा सर अगर यहाँ सेवन्थ नंबर होता तो, तो वो तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, जहाँ तक पेयर बन रही बनाओ, जहाँ नहीं बन रही उसको कैरी फॉरवर्ड करो। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ एक नंबर और होता टू सेवन वन थ्री, तो देखो यहाँ पेयर बना three into nine twenty seven, हमने सेवन लिखा, फोर इंटू सिक्स ट्वेल्व हमने टू लिखा, three into nine twenty seven हमने सेवन लिखा। अगेन ये दोनों की पेयर बनी, ये दोनों की पेयर बनी, ये दोनों की पेयर बनी, ये सिंगल है, तो इसका जो unit digit है पूरा नंबर नहीं, सिर्फ unit digit को कैरी फॉरवर्ड करो, कैरी फॉरवर्ड करो। अब क्या करोगे, अब फिर से सेम प्रोसेस, जब तक सिंगल डिजिट सिंगल वैल्यू ना मिले। तो अब गाइस सेवन इंटू टू, अरे किधर गया, कोई बात नहीं, हाँ तो seven into two, seven into two fourteen, ये four, seven into three twenty one, ये वन, ठीक है। अगेन इन दोनों की पेयर बन गई, इन दोनों की, तो यहाँ पे वो बच गया था इसलिए उसको कैरी फॉरवर्ड किया, यहाँ पेयर में आ गया। इसके पहले एग्जांपल में जब हमने ये नंबर नहीं लिया था तो इन दोनों की पेयर बन गई थी, ये अकेला हमने कैरी फॉरवर्ड कर लिया था, बट इस बार पेयर बन गई तो seven into three twenty one, उसमें unit digit है वन, और गाइज अभी इन दोनों का फोर इंटू वन फोर। तो अगेन अगर मैं इन सारे नंबर में ये एक नंबर और मल्टीप्लीकेशन में ऐड कर दूं, जो भी आंसर आएगा आने दो, बट उसका unit digit फोर रहेगा जो क्वेश्चन ने पूछा होगा। ठीक है गाइज। तो सर ये तो समझ गया, इतना हलवा टॉपिक है, टॉपिक तो लिटरली हलवा है, लेकिन एक वैरायटी बस आपको बताना है और जिसमें आपको खास वो ट्रिक काम आएगी, वो टेबल काम आएगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे आपको इस कंसेप्ट की थीम बतानी थी, तो I guess theme आप समझ गए होंगे। Unit digit theorem में इसी तरह वो बड़े बड़े एक्सप्रेशन देगा, एडिशन के फॉर्म में, मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में, डिवीजन के फॉर्म में भी दे सकता है, बट डिवीजन के फॉर्म में आप direct unit digit theorem apply नहीं कर सकते। फिर उसमें क्या करना होगा मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, वो मैं आपको समय आने पे यानी क्वेश्चन आने पे बताऊंगा। लेकिन the theme of the topic इसी तरह वो आपको एक्सप्रेशन देगा, पूरा सॉल्व करने के बाद जो भी आंसर आएगा उसका unit digit क्या वो पूछेगा। तो जब हमें पता है कि हमें आंसर सिर्फ unit digit का देना है तो हम भी उसको पूरा सॉल्व करने में मेहनत बेकार नहीं करेंगे, हम भी सिर्फ किसके साथ खेलेंगे, यूनिट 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 प्लेस से हम खेलेंगे, जैसे कि हम खेल रहे हैं। यहाँ पे हम यूनिट प्लेस से खेले, यहाँ पे हम यूनिट प्लेस से खेले, यूनिट प्लेस से खेले, है ना। तो बस यूनिट प्लेस से खेलते जाएंगे, आंसर निकल जाएगा। तो गाइज एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं और फिर आते हैं वो लास्ट वैरायटी जिसके लिए खास ये लेक्चर आपको देखना ज़रूरी है, वो एग्जाम ओरिएंटेड वैरायटी। लेकिन एक हल्का सा टॉपिक ले लेते हैं पहले, एक हल्का सा एक्सप्रेशन।
ठीक है, तो इसमें कैसे करोगे अगेन, तो अब सर आपने जो किया step by step by step, क्या वही करना जरूरी है या हम अपने हिसाब से पूरी लाइन में एक ही बार कर ले? बिल्कुल कर सकते हो। जैसे कि देखो वन इंटू टू टू है ना, फिर now two into three six, now six into seven forty two, हम क्या लिखेंगे two and two into eight sixteen, तो फाइनल आंसर क्या बना सिक्स। फाइनल आंसर क्या बना सिक्स। मतलब आप ओरली भी कर सकते हो, वो तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बताया। जो मैंने बताया वो क्या था, इस तरह था ना, पहले इन दोनों की पेयर, तो उसमें भी unit place one unit place two, ये बना टू, फिर इन दोनों की pair three into seven twenty one, ये बना वन, फिर ये एट अकेला, ये नंबर अकेला रह गया ना, तो ये eight as it is carry forward, multiplication है। Now two into one two, ये एट अकेला कैरी फॉरवर्ड है ना, इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन टू आई, ये एट कैरी फॉरवर्ड और ये सिक्सटीन में six is the final answer. Final single value कौन सी बची सिंगल डिजिट की सिक्स, तो six is the unit digit of this entire expression. वही मैंने कैसे कर दिया था, इतना सब स्टेप बाय स्टेप करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली ओरली भी कर सकते हो। जो हमने किया था वो क्या था, सीधा सिर्फ unit place one into two two है ना, now two into three six, यहाँ तक सिक्स आ गया। Now six into seven forty two, but forty two में भी हम किसको लेंगे टू है ना, तो इन चारों का मिला के क्या आया फोर्टी टू यानी कि टू, एंड लास्ट ये बचा एट, तो टू इंटू एट सिक्सटीन, तो गाइस सिक्सटीन का यूनिट प्लेस हुआ सिक्स, डायरेक्ट आ गया। तो ये है गाइस unit digit theorem की थीम। अब हम शुरुआत करते हैं unit digit theorem का एक्चुअल कंसेप्ट की। सर क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे? दोस्तों क्वेश्चन आएंगे कि बताओ unit place of 257 raise to 38125। Oh my god sir, 257 का स्क्वायर का मतलब होता है कि 257 का दो बार मल्टीप्लिकेशन, 257 के क्यूब का मतलब होता है 257 का तीन बार मल्टीप्लिकेशन, लेकिन यहाँ तो देखो 257 रेस टू 38125, मतलब 257 का कितनी बार मल्टीप्लिकेशन, अरे बाप रे बोलने में थक गया, 38125 टाइम्स, 38125 टाइम्स मल्टीप्लिकेशन। तो मुझे बताओ क्या आपके पास इतना टाइम है या मेरे पास इतना टाइम है कि मैं इसको उतनी बार लिखूं 38125 टाइम्स? फिर आप सोचोगे सर लिखना तो पड़ेगा, लेकिन अगर नहीं लिखेंगे तो फिर आपने जो हमें अभी जस्ट थोड़ी देर पहले मेथड कंसेप्ट बताई वो कैसे करेंगे? जैसे seven into seven forty nine, फिर यहाँ पे और एक टू फिफ्टी सेवन आएगा, seven into seven forty nine, ऐसे करते जाएंगे, फिर नेक्स्ट है four nine into nine eighty one. तो सर ये कैसे करेंगे फिर हम? तो लिखना तो पड़ेगा गाइज। इसी के लिए तो अब प्रोसेस जो मैं बता रहा हूँ, जो ट्रिक बता रहा हूँ, जो इससे भी हलवा है, जो अब तक हमने किया उससे भी हलवा है, वो सुनना। ऐसे क्वेश्चन जब आएंगे ना तब आपको ये ट्रिक काम आएगी, क्योंकि ना ही जैसे मैंने कहा आपके पास टाइम है, ना ही मेरे पास टाइम है कि 257 को हम 38125 टाइम्स लिखे, 257 इंटू 257 इंटू चलने दो, और फिर unit into unit unit into unit करता रहे। नहीं, ये ट्रिक नहीं हुई, ये तो और फिर लेंदी मेथड हो गई, फिर करे क्या? तो गाइज अब आपको जो मैं टेबल समझाने वाला हूं ना, वो टेबल समझना।
ठीक है, बहुत सही ढंग से टेबल को समझना, टेबल समझ लिया है टॉपिक खत्म, और कुछ है नहीं इसमें। पूरे की पूरे क्वेश्चन हम यू सॉल्व करेंगे टेबल के दम पे। तो सबसे पहले मैं टेबल का स्ट्रक्चर आपको बता रहा हूँ। मुझे बताओ आपके पास जिस दुनिया में हम जी रहे हैं हमारे पास कितने डिजिट है? हमारे पास है ज़ीरो से लेकर नाइन डिजिट, है ना। ऊपर वाले ने हमारे प्लेनेट पे हमको कितने डिजिट दिए हैं? ज़ीरो से लेकर nine, zero one two three four five six seven eight nine, बराबर। गाइस ये रेडीमेड टेबल मैं आपको दूंगा, डोंट वरी, इसी नोट्स में। पहले मैं आपको समझा रहा हूँ टेबल, आप रट ना लो टेबल को, इसलिए मैं बता रहा हूँ टेबल बनने का बहुत सिंपल तरीका, रटने की जरूरत नहीं है। तो देखो मैंने ज़ीरो टू नाइन डिजिट आपके सामने रख लिया और अब मैं पता है इनकी क्या कर रहा हूँ, मैं इनकी रेस टू पावर ले रहा हूँ, यानी ज़ीरो रेस टू वन मैं ले रहा हूँ raise to power, raise to power. तो zero raise to one, raise to two, raise to three, raise to four. अच्छा अब आप सोचोगे सर रेस टू फोर तक ही क्यों लिया, रेस टू फाइव क्यों नहीं लिया, सिक्स क्यों नहीं लिया? वो भी एक रीज़न है, वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। इसलिए समझना, बस जितना टाइम लगेगा अब ये टेबल को लगेगा समझाने में, बाकी और कुछ नहीं है इस टॉपिक में। तो गाइज अब मैंने क्या ले लिया, मेरे पास जितने डिजिट है पहले तो सारे लिख लिए जीरो टू नाइन, और फिर ले ली मैंने raise to power one two three four. तो चलो अब ये टेबल बनाते हैं। अब क्या करना है आपको, ये सारे डिजिट का रेस टू पावर लेना है, लेकिन आपने एक चीज समझ ली है, इस टॉपिक के थीम को पकड़ लिया है कि unit digit theorem में हमें मतलब सिर्फ unit digit से है। तो जब भी कोई रेस टू पावर लेने के बाद वैल्यू टू डिजिट, थ्री डिजिट की, फोर डिजिट की आए तो आपने उतना पूरा नहीं लिखना है, आपने बस उस जो भी टू थ्री फोर डिजिट की वैल्यू आ रही है उसका सिर्फ लास्ट प्लेस लिखना है। जैसे जैसे जीरो रेस टू वन तो जीरो होगा, जीरो का square zero, zero cube zero, zero raise to four, ये सब रेस टू पावर है, वन टू थ्री फोर। नाउ तो गाइस उसी तरह आपने जीरो का तो लिख लिया, अब वन का लिख लो, one raise to one, one square, तो वन रेस टू एनीथिंग ही वन में होता है, जैसे zero raise to anything is zero, one raise to anything is one one one. अब देखना गाइस नाउ टू, ये क्या है two, two raise to one two, two square four, two cube eight, two raise to four sixteen. लेकिन देखो सिक्सटीन में मैंने क्या लिखा, सिर्फ सिक्स। बस मैं वही बोलना चाहता था कि कोई भी डिजिट की अगर raise to two three four power अगर काफ़ी बड़ी आ रही है, टू थ्री फोर डिजिट की आ रही है, तो उसमें भी आपको सिर्फ यूनिट प्लेस लिखना है। ये तो हम समझ ही चुके हैं, पिछले चंद एग्जाम्पल से आपको समझ ही गया कि हमें मतलब सिर्फ unit digit से है। Now three raise to one, three square nine. वैसे तो आपको क्यूब तक पता होना ज़रूरी होता है, सारे वन टू फिफ्टीन नंबर के मैंने बेसिक रिक्वायरमेंट में बोला है आपको, लेकिन अगर नहीं भी याद है तो यार सिंपल है, three square nine, three cube twenty seven होता है तो ट्वेंटी सेवन का unit digit सेवन। अगर नहीं भी क्लिक हो रहा है तो थ्री की पावर ले रहे हो ना आप, तो जो भी डिजिट आएगा उसको थ्री से मल्टीप्लाई करो ये मिलेगा, उसको वापस थ्री से मल्टीप्लाई करो ये मिलेगा, उसको वापस थ्री से। जैसे three raise to four eighty one होता है, कितना होता है एटी वन, तो हमें क्या लिखना चाहिए सिर्फ वन। लेकिन अगर आपको three raise to four eighty one है नहीं पता, तो ये क्या कर रहे हो आप, थ्री के साथ खेल रहे हो ना, तो थ्री रेस टू वन, फिर इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया नाइन आया, इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी सेवन, देखो बराबर सेवन आया, एंड अब इसको थ्री से मल्टीप्लाई तो seven into three twenty one, देखो बराबर वन आया।
अगर आपको three raise to four eighty one मालूम है फिर भी आप वन ही लिखोगे। अगर आपको three raise to four eighty one नहीं भी मालूम है तो मैंने क्या बताया, सिंपल यहाँ जो आया है थ्री रेस टू थ्री तक का unit digit क्या आया है, थ्री रेस टू थ्री तक का unit digit सेवन आया, उसको एक बार और थ्री से मल्टीप्लाई करो यानी ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन में भी हम वन ही लिखेंगे, एटी वन में भी हम वन ही लिखेंगे, हमें मतलब है यूनिट प्लेस से जो सेम ही आएगा। Again four raise to one four, four square sixteen, four cube sixty four. Again आपको फोर क्यूब अगर नहीं पता है तो इसको वापस फोर से मल्टीप्लाई करो, कितना आया, six into four twenty four. देखो वापस ट्वेंटी फोर का unit place is what, four. And again four को ये प्लेस को फिर से फोर, या आप फोर का रो बना रहे हो ना तो इसको वापस फोर से मल्टीप्लाई करो, फोर इंटू फोर सिक्सटीन, तो सिक्सटीन का यूनिट प्लेस सिक्स आया। अगर मान लो आपको नहीं भी पता तो फोर रेस टू फोर कितना होता है, टू फिफ्टी सिक्स, तो टू फिफ्टी सिक्स में भी यूनिट प्लेस क्या आ रहा है, सिक्स ही आ रहा है, बराबर। तो देख लो गाइस टेबल कैसे बन रहा है, समझ रहा है ना। तो सर इसका मतलब हमें रेस टू फोर तक सब याद होना ज़रूरी है? नहीं याद होना ज़रूरी, याद रखोगे तो अच्छी बात है, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है ना। लेकिन अगर याद नहीं भी है, अगर याद नहीं भी है तो भी आप बना सकते हो। कैसे, तो मैंने आपको बता दिया। तो अब सिंपल है, फाइव, फाइव में तो कोई टेंशन नहीं, five raise to one five, five square पच्चीस होता है, five cube one twenty five होता है, five raise to four six twenty five होता है। नहीं भी पता है तो यहाँ पाँच को पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी फाइव यानी यूनिट प्लस फाइव ही आएगा। Now again six, six square thirty six, six, six cube two one six, six raise to four one two nine six, six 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 ही आ रहा है। आप चाहे तो चेक कर लो, six into six thirty six, वापस six into six thirty six, six into six thirty six, unit place six ही आएगा। Seven raise to one seven, seven square forty nine, पता है यहाँ तक, seven cube three forty three होता है यानी यहाँ थ्री आना चाहिए। अगर आपको नहीं भी मालूम तो नाइन को, ये किसका रो बना रहे हो, सेवन का, तो नाइन को सेवन से मल्टीप्लाई करो, nine into seven sixty three, देखो बराबर थ्री आया। अगेन थ्री आया यहाँ पे, हमें सेवन रेस टू फोर अगर नहीं पता तो थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई करो, क्योंकि ये सेवन का रो है, तो seven into three twenty one बराबर बनाया। और सेवन रेस टू फोर होता है टू फोर जीरो वन, वैसे भी वन ही आएगा, ठीक है। तो गाइज मैंने कहा जितना टाइम ले रहा हूँ बस ये टेबल समझाने में ले रहा हूँ, क्योंकि मेजॉरिटी स्टूडेंट एक बहुत बड़ी गलती करते हैं, टेबल को रटते हैं। रटना नहीं, ये प्रोसेस याद रखो, फिर जब भी क्वेश्चन के हिसाब से जिसकी भी रो बनानी है आप आराम से बना लोगे, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Same eight raise to one eight, eight square sixty four, eight cube five one two होता है, नहीं पता तो अब ये एट का रो बन रहा है तो इसको एट से मल्टीप्लाई कर लो, eight into four thirty two बराबर टू आया। अब एट रेस टू फोर नहीं पता तो इसको एट से मल्टीप्लाई कर लो, eight into two sixteen, six लिखोगे। Again nine raise to one, nine square eighty one, again nine cube seven twenty nine होता है, नहीं पता तो इसको नाइन से मल्टीप्लाई कर लो, अब वापस इसको नाइन से मल्टीप्लाई कर लो, हो गया। तो गाइज ये है वो चार्ट जिस पे आप unit digit theorem के बड़े से बड़े क्वेश्चन जो कैट में भी आ चुके हैं, उमेट में भी आते हैं, वो सॉल्व कर सकते हो।
ठीक है, अब मैं कुछ आपकी डाउट क्लियर कर लेता हूँ। सबसे पहला डाउट कि सर ये रेस टू फोर तक ही क्यों लिया, बराबर? Raise to one, raise to two, raise to three, raise to four तक ही क्यों लिया सर, रेस टू फाइव क्यों नहीं लिया? गाइज क्योंकि रेस टू फोर ये मैक्सिमम पावर है जहां पे आपको यूनिकनेस दिख रहा है, है ना, कुछ तो हर बार अलग अलग डिजिट दिख रहा है। जैसे कि देखो जीरो में तो मुझे बताओ कोई भी यूनिकनेस नहीं है, जीरो का तो स्टार्टिंग से रिपीटेशन स्टार्ट हो गया, raise to one low, to low, three low, four low, zero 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 zero, है ना। वन का भी देख लो, one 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 one, five का भी देख लो, five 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 five, six का भी देख लो, six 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 six. In fact four देखो, फोर में एक बार फोर आया फिर सिक्स आया, यहां तक यूनिक था, है ना, कुछ तो हटके था, लेकिन वापस साइकिल रिपीट होना शुरू हो गया, फोर सिक्स वापस फोर सिक्स, है ना। नाइन में भी देख लो, नाइन वन वापस नाइन वन। लेकिन गाइस कुछ डिजिट ऐसे है, कुछ डिजिट ऐसे है जैसे कि डिजिट टू, डिजिट थ्री, है ना, digit two, digit three, digit seven and digit eight. इसमें आप देखो टू फोर एट सिक्स सारे के सारे हटके यूनिक है। Three nine seven one, three के रो में भी देखो सारे हटके हैं। बट पता है ये यूनिकनेस जो हटके है बात आ रही है ना, वो सिर्फ रेस टू फोर तक है। जैसे आप रेस टू फाइव लेने गए, चेक कर लो, इसमें तो कोई टेंशन है ही नहीं, ये तो पहले ही रिपीट होना शुरू हो गया, है ना, यहाँ तो पहले ही रिपीटेशन स्टार्ट हो गया। कम से कम आपको यूनिकनेस कहाँ तक मिला, टू के रो में मिला, थ्री के रो में, सेवन के रो में, एट के रो में, इसलिए आपको रेस टू फोर तक लेना पड़ा। लेकिन ये जो यूनिकनेस की लिमिटेशन है ना, वो रेस टू फोर तक ही है। रेस टू फाइव में ये भी यूनिकनेस चला जाएगा, वो भी रिपीटेशन स्टार्ट कर देगा। जैसे देख लो, जैसे देख लो, अगर मैं टू की बात करूं, अगर मैं टू की बात करूं तो टू रेस टू फोर तक आ गया sixteen. Now two raise to five क्या होता है, thirty two. Two raise to, अगर मैं raise to five raise to six भी लेता तो टू रेस टू सिक्स क्या होता, सिक्सटी फोर। तो गाइस देखो साइकिल रिपीट हो रही है, टू फोर एट सिक्स यहाँ तक यूनिक मिला, उसके बाद वापस टू फोर एट सिक्स। तो मतलब आपको यूनिकनेस सिर्फ रेस टू फोर तक मिल रहा है। आप रेस टू थ्री में भी देख लो, three nine seven one, three raise to five पता है कितना होता है, two forty three. Three raise to six पता है कितना होता है, सेवन ट्वेंटी नाइन। देखो थ्री के रो में भी रिपीटेशन स्टार्ट हो गया, थ्री नाइन सेवन वन, फिर से थ्री नाइन सेवन वन। तो आपको रेस टू फोर तक इसलिए लेना होता है गाइस। हालांकि ये सब चीजें अगर मैं ना भी बताऊं तो कोई रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ेगा आपको। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बस ये टेबल काम का है अगर unit digit पूछा है तो। तो अगर मैं ये ना भी बताऊं कि रेस टू फाइव क्यों नहीं लिया, रेस टू सिक्स क्यों नहीं लिया, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ना है। लेकिन कोई कोई स्टूडेंट होते हैं जिनको ये छोटी छोटी बातें अगर नहीं पता चली ना तो उनको मज़ा नहीं आता पढ़ने में, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो raise to five raise to six लेके कोई मतलब ही नहीं था और डुप्लीकेशन होने वाला था, क्योंकि ये सारी साइकिल रिपीट होने वाली थी। क्योंकि जीरो का भी क्या आने वाला था, zero raise to five zero, zero raise to six zero, है ना। तो जीरो का तो वैसे ही रिपीट हो रहा है, वन का तो वन हो रहा ही, सिर्फ जो रिपीट नहीं हो रहा था वो भी रिपीट होना शुरू हो गया यहाँ से, थ्री टू, है ना। तो इसीलिए raise to five raise to six आगे जो भी आप लोगे वो फालतू की मेहनत है। पूरी प्रोसेस जो यूनिकनेस है, जो नयापन है, वो रेस टू फोर तक है मैक्सिमम, वो भी मैक्सिमम। कोई कोई डिजिट तो उसके पहले ही सरेंडर हो गए, जैसे जीरो वन फोर, दो बार उसने यूनिकनेस दिखाया, बाद में फिर रिपीटेशन स्टार्ट हो गया। लेकिन कुछ डिजिट ऐसे थे उनके लिए हमें रेस टू फोर तक लेना पड़ा, दैट्स इट, ठीक है। अब इसको हम ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करेंगे क्योंकि मैंने कहा ये exam point of view irrelevant बात है जो मैं बोल रहा हूँ, लेकिन किसी किसी को होता है कि सर क्यों नहीं लिया रेस टू फोर तक क्यों लिया, हमें सब डिटेल में बताओ, इसलिए मैंने बताया। तो गाइज अब आते हैं हम क्वेश्चन पे। आपको बोला गया है कि इसका unit digit क्या आएगा, इस एक्सप्रेशन का unit digit क्या आएगा, जिसको हम ट्रेडिशनल अप्रोच यानी 257 इंटू टू फिफ्टी सेवन इतनी बार हम नहीं कर रहे हैं, अब हम इस टेबल से सॉल्व करेंगे। और प्रोसेस क्या है सुनो। तो सबसे पहले टेबल कैसे बनाया, जितने डिजिट हमें इस दुनिया में मिले हैं सारे लिख लिए जीरो टू नाइन, इसके अलावा कोई भी डिजिट है, इसके अलावा जो भी नंबर है सारे इन्हीं डिजिट से बने, इनके अलावा हमने कोई डिजिट नहीं देखा। इन सारे डिजिट की रेस टू फोर तक हमने पावर ली, रेस टू फोर तक ही क्यों लेना है मैंने बताया है ना, uniqueness maximum raise to four तक है। और उन पावर में भी हमने अगर टू थ्री फोर डिजिट के नंबर मिल रहे हैं तो उसमें भी हमने कौन से डिजिट पकड़े, सिर्फ यूनिट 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 यूनिट, क्योंकि हमें सिर्फ unit digit से मतलब है। अब देखो प्रोसेस क्या है, ट्रिक क्या है, ट्रिक समझो। अब पता है ये जो आपका दोस्तों, ये जो अब आपका रेस टू वन का कॉलम है ना, ये रेस टू पावर के कॉलम को अब हम रिमाइंडर के कॉलम बोलेंगे। कौन से कॉलम बोलेंगे? रिमाइंडर। समझना बात को, पहली बार समझने में थोड़ा क्लैरिटी हल्की सी आएगी, दूसरी बार में थोड़ी ज़्यादा आएगी, तीसरे एग्जाम्पल से कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो पहले पूरे एग्जाम्पल लूंगा फिर क्वेश्चन देखूंगा गाइज। तो रिमाइंडर, ये जो फर्स्ट पावर का कॉलम है उसको हमेशा रिमाइंडर वन बोलो, जो सेकंड पावर का कॉलम है उसको रिमाइंडर टू बोलो, जो थ्री पावर का कॉलम है उसको रिमाइंडर थ्री बोलो, जो फोर पावर का कॉलम है उसको रिमाइंडर फोर नहीं जीरो बोलो। क्यों जीरो बोलो वो भी बताऊंगा। अब ये चीज़ दिमाग में फिट कर लो, ये सारे कॉलम की वैल्यू जो है रेस टू वन वाले, रेस टू वन वाले, ये रिमाइंडर वन को रिप्रेजेंट करेगी, रेस टू टू वाले रिमाइंडर टू को, रेस टू थ्री वाले रिमाइंडर थ्री को, एंड रेस टू फोर वाले रिमाइंडर जीरो को। अब देखो प्रोसेस क्या है। सबसे पहले तो अब आपका जो भी क्वेश्चन है, आपका unit digit यही कहीं तो छुपा हुआ है, जो भी क्वेश्चन है आपका unit digit यही कहीं तो छुपा हुआ है। अब ढूंढना कैसे है, तो सिंपल, एक रो पकड़नी है, एक कॉलम पकड़ना है। रो किसकी पकड़े, तो जो भी क्वेश्चन है, अगेन मैंने कहा ये unit digit theorem का क्वेश्चन है, हमें इसमें सिर्फ unit digit से मतलब है, बाकी नंबर से मतलब नहीं। तो जो बेस है, बेस क्या है, मैं सिर्फ बेस की बात कर रहा हूँ, पावर को बाद में देखेंगे। तो बेस में जो unit digit है उसको पकड़ो गाइस। तो बेस का unit digit कौन है, सेवन। बेस का unit digit है सेवन, तो बेस का जो भी unit digit है उसकी रो को पकड़ो। मुझे बताओ बेस का unit digit सेवन है तो उसकी रो कहाँ है, आपने पकड़ ली, यस, ठीक है, आपने वो चीज़ पकड़ ली आराम से।
देखो तो ये रहा सेवन, जो भी बेस का unit digit है उसकी रो पकड़ो, तो हमें सेवन की रो पकड़ना है। मतलब पता है गाइस इतना तो फिक्स हो गया, आपका आंसर एक तो सेवन होगा, नाइन होगा, थ्री होगा या वन होगा, है ना, क्योंकि सेवन की रो में यही चार डिजिट है। अब इसमें से भी कौन सा है, मान लो ऑप्शन में चारों दिए तो फिर कौन सा ले, तो सिंपल है, अब पावर काम आएगी। यानी बेस के दम पे आप किसको पकड़ रहे हो, रो को, और पावर के दम पे किसको पकड़ोगे, कॉलम को। खत्म। बेस के दम पे रो को पकड़ो, पावर के दम पे कॉलम को पकड़ो। बेस के दम पे रो को कैसे पकड़ा, बेस का जो भी unit digit है बस उसकी रो को पकड़ लो। अब पावर के दम पे कॉलम कैसे पकड़े गाइज, ये जो पावर है उसको फोर से डिवाइड करो और जो रिमाइंडर आएगा उसका कॉलम पकड़ लो। इसलिए मैंने इन सारे कॉलम को कौन सा कॉलम बना दिया, रेस टू पावर के कॉलम को मैंने रिमाइंडर का कॉलम बना दिया। अब पहली बात आप सोचोगे सर फोर से ही क्यों डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास मैक्सिमम रेस टू फोर तक ही कॉलम है और रेस टू फोर तक ही हमने लेना है, क्योंकि वो यूनिकनेस रेस टू फोर तक ही आता है। तो इसलिए हम हमेशा पावर को फोर से डिवाइड करेंगे, हमेशा, सिर्फ इस क्वेश्चन में नहीं, ऑलवेज। और जब हम इसको फोर से डिवाइड करेंगे हम चेक करेंगे रिमाइंडर क्या आ रहा है, क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन गया तेल लेने, रिमाइंडर क्या आ रहा है। तो जब इस नंबर को three eight one two five को हम फोर से डिवाइड करेंगे guys, four nine jar, hold on, मैं इसकी ट्रिक भी बताऊंगा, इसकी ट्रिक भी बताऊंगा, बस बने रहो। फोर थ्री जार ट्वेल्व, जीरो पे ये फाइव कैरी किया, फोर वन जार फोर, हमें क्वेश्चन से मतलब नहीं, हमें देखना है रिमाइंडर क्या है। जो रिमाइंडर आया बस उसका कॉलम पकड़ लो। मैंने पहले ही कहा रिमाइंडर वन यानी फर्स्ट कॉलम, रिमाइंडर टू आता तो हम सेकंड कॉलम पकड़ते, रिमाइंडर थ्री आता तो थर्ड पकड़ते। और गाइज अगर हम फोर से डिवाइड कर रहे हैं, अगर हम फोर से डिवाइड कर रहे हैं तो मैक्सिमम रिमाइंडर क्या आएगा, वन टू थ्री, है ना। फोर से डिवाइड करने पे फोर रिमाइंडर कभी नहीं आता, तो मैक्सिमम रिमाइंडर थ्री तक आएगा। या फिर एट एक्सट्रीम केस क्या हो सकता है, नंबर फोर से कंप्लीटली डिविजिबल भी तो हो सकता है। तो अगर नंबर मान लो ये पावर फोर से कंप्लीटली डिविजिबल होती तो रिमाइंडर क्या आता, जीरो, और इसलिए लास्ट कॉलम जीरो का है, समझ रहे हो। तो गाइज बेस के यूनिट प्लेस से आपने रो को पकड़ा, मतलब पक्का आपका आंसर इनमें से कोई तो है। अब आपको पकड़ना है कॉलम को, तो कॉलम को पकड़ने के लिए इस पावर को कंपलसरी, ये फिक्स प्रोसेस है, पावर को फोर से डिवाइड करो और चेक करो क्या रिमाइंडर आ रहा है। जो भी रिमाइंडर आ रहा है वो कॉलम को पकड़ लो। तो three eight one two five को जब फोर से डिवाइड किया रिमाइंडर आया वन, तो ये कॉलम पकड़ो। तो सेवन के रो में फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट कौन सा है, बाकी तो देखना ही नहीं है, देखना है इसको सिर्फ सेवन की रो, उसमें फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट कौन सा है, सेवन। फिनिश गाइस, तो सेवन इज द आंसर। इस वाले एक्सप्रेशन को, मतलब 257 को अगर मैं three eight one two five times multiply करूं, कैलकुलेटर भी थक जाएगा, कैलकुलेटर भी सिंटेक्स एरर बता देगा, है ना। मतलब एग्जाम में कैलकुलेटर अलाउड होने के बाद भी कैलकुलेटर काम नहीं आएगा, लेकिन ये ट्रिक काम आएगी। तो 257 को three eight one two five times multiply करने के बाद जो भी बड़ा लंबा चौड़ा आंसर आएगा उसका यूनिट प्लेस पता है क्या रहने वाला है, सेवन। उसका आंसर जो भी आए बट यूनिट प्लेस रहेगा सेवन।
चमका गाइस, बस ये अगर चमक गया तो बड़े से बड़े क्वेश्चन आप इसके सॉल्व कर लोगे। तो उसके लिए चार्ट आपको रटना नहीं है, कैसे बना वो तरीका समझना ज़रूरी है। तो सबसे पहले zero to nine four raise to power तक हमने ले लिया, वन टू थ्री फोर, है ना, उसमें भी सिर्फ unit digit लिखते गए और बस हो गया। फर्स्ट कॉलम यानी raise to one, raise to two, raise to three, raise to zero. करना क्या है, जो बेस है उसके यूनिट प्लेस से रो को पकड़ो, तो यहाँ बेस का यूनिट प्लेस सेवन था यानी ये रो को पकड़ा, और पावर को कंपलसरी फोर से डिवाइड करो और चेक करो रिमाइंडर क्या आ रहा है, क्वेश्चन नहीं, और जो रिमाइंडर आएगा उस कॉलम को पकड़ो। रिमाइंडर वन है तो फर्स्ट कॉलम, टू थ्री, तो फर्स्ट कॉलम में सेवन के रो में, सेवन के रो में फर्स्ट कॉलम में कौन है, सेवन, इसलिए सेवन इज द आंसर. अब बात आती है कि सर ठीक है, लेकिन क्या हर बार ये डिवीजन करना होगा? नहीं गाइस, मैंने कहा ना मैं इसकी ट्रिक भी बताऊंगा। तो ये हर बार आपको डिवीजन करने की ज़रूरत नहीं है, इसकी भी ट्रिक छुपी हुई है लेक्चर नंबर टू में, number system का लेक्चर नंबर टू अगर आपने मिस किया होगा तो देख लेना, जहां मैंने सारे डिविजिबिलिटी रूल बताए थे, टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का, सिक्स का, सेवन का, एट का, है ना, सारे डिविजिबिलिटी रूल बताए थे। तो उसमें फोर का डिविजिबिलिटी रूल क्या था गाइस, मिस किया होगा तो देख लेना, लेकिन अभी के लिए सुन लो। फोर का डिविजिबिलिटी रूल था कि कोई भी नंबर फोर से, कोई भी नंबर फोर से तब डिवाइड होता है जब उसके लास्ट टू डिजिट फोर से डिवाइड होते हैं। किसी भी नंबर के आखिरी टू डिजिट अगर फोर से डिवाइड होते हैं तो वो पूरा नंबर फोर से डिवाइड होता है, या फिर वो लास्ट टू डिजिट अगर फोर से डिवाइड नहीं भी हो रहे हैं तो वो जो रिमाइंडर देंगे पूरा नंबर भी वही रिमाइंडर देगा, ये याद रखना है ना। तो मान लो three eight one two five, पूरे नंबर को छोड़ो, पूरा नंबर नहीं देखना है, क्या देखना है, सिर्फ लास्ट टू डिजिट। पच्चीस, क्या पच्चीस फोर से डिवाइड हो रहा है? नहीं, इसका मतलब ये कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है। अगर कंप्लीटली डिविजिबल होता तो हम रिमाइंडर जीरो बोलते, लेकिन ये कंप्लीटली डिविजिबल है नहीं। तो क्या पूरे नंबर को फोर से डिवाइड करना है? नहीं, उन्हीं लास्ट टू डिजिट को फोर से डिवाइड करो। तो ट्वेंटी फाइव को अगर मैं फोर से डिवाइड करूँ, रिमाइंडर क्या आएगा? One. Four six are twenty four, remainder क्या है? Twenty five minus twenty four one, और वन रिमाइंडर यानी ये खत्म। यानी पावर कितनी भी बड़ी हो आपको उसमें भी सिर्फ क्या उठाना है, लास्ट टू डिजिट, और उसको फोर से डिवाइड करो, वो डिवाइड हुआ तो जीरो रिमाइंडर, नहीं हुआ तो चेक करो, एक तो रिमाइंडर वन आएगा, टू आएगा या थ्री आएगा, फिनिश। ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन आप इस पे कर सकते हो गाइस, ठीक है। तो ये रहा आपका वो टेबल, मैंने कहा ना, तो टेबल तो मैंने आपको अनोटेड नोट्स के फॉर्म में तो दिया ही है, एक सिस्टमेटिक फॉर्म में जीरो टू नाइन डिजिट, ये raise to power and then ये है रिमाइंडर। तो कोई भी क्वेश्चन आने दो, फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको ये क्वेश्चन ले लूँ, मैं आपको ले लूँ बताओ three eighty nine raise to two fifty three plus one twenty three raise to two eight nine one zero. अच्छा, आपने ऐसी चीज़ें मल्टीप्लिकेशन में देखी, लेकिन ऐसी एडिशन में भी हो सकती है। जैसे मल्टीप्लिकेशन में आपने देखा था, मल्टीप्लिकेशन में क्या होता था, मान लो मल्टीप्लिकेशन में अगर ऐसा कुछ है।
Eight ninety one into nine one seven, तो इसका यूनिट प्लेस आप कैसे निकालते थे, वन इंटू सेवन है ना, सेवन से। तो मान लो अगर वही इनके बीच में एडिशन है, eight nine one plus nine one seven, कोई टेंशन नहीं, जहाँ मल्टीप्लिकेशन थी इसलिए आपने इन दोनों में मल्टीप्लाई किया, अब एडिशन है तो इन दोनों में ऐड करो, तो नाइन प्लस सेवन, यहाँ पे यूनिट प्लेस है वन, यहाँ पे seven, seven plus one eight, simple है। जब आप इनमें ऐड करोगे नंबर जो भी आएगा यूनिट प्लेस तो एट ही रहेगा ना, तो कोई टेंशन नहीं। मल्टीप्लिकेशन एडिशन में बिंदास जो साइन है उसको अप्लाई करो, इसका यूनिट प्लेस अलग से निकालो, इसका यूनिट प्लेस अलग से निकालो, दोनों को मल्टीप्लाई करो, अगर मल्टीप्लिकेशन है तो ऐड करो, अगर एडिशन है तो, ठीक है। तो उसी केस में गाइस ये वाला क्वेश्चन देखना, तो 389 रेस टू 253 एंड 123 रेस टू 28910। मैंने क्या कहा, पहले इसका यूनिट प्लेस अलग से निकालो, इसका यूनिट प्लेस अलग से निकालो। कैसे निकालना है इस पे पूरा रामायण महाभारत मैंने आपको बता दिया है, अभी जस्ट पूरी प्रोसेस बताइए। तो इसका यूनिट प्लेस अलग से निकालो, इसका यूनिट प्लेस अलग से निकालो, इस बार दोनों में क्या है ऐड, तो एडिशन कर डालो, मल्टीप्लिकेशन होता तो मल्टीप्लाई कर देते। चलो देख लो। तो गाइस सिंपल है, मुझे बताओ सबसे पहले तो मैं इसका निकालता हूँ, तो इसमें यूनिट प्लेस कौन है, नाइन, बराबर, ये रहा नाइन, इसका मतलब रो तो हमने पकड़ लिया है ना, 389 में यूनिट प्लेस कौन है, नाइन, तो रो पक्का आपकी नाइन है, तो आपका आंसर क्या है, नाइन वन नाइन वन, इनमें से कुछ तो एक है। लेकिन उसके लिए हमें क्या करना होगा, अब रिमाइंडर चेक करना होगा। रिमाइंडर किसका, पावर में जो लास्ट टू डिजिट है, 253 छोड़ो, लास्ट टू डिजिट कौन है, 53, उसको अगर मैं 4 से डिवाइड करूँ रिमाइंडर क्या आ रहा है, 1। क्या 53 4 से डिवाइड हो रहा है, नहीं, तो इसका मतलब ये पूरा 253 भी नहीं होगा। बट ये क्या रिमाइंडर देगा, तो लास्ट टू डिजिट यानी 53 को 4 से डिवाइड करूँ, थर्टीन फोर ज़ार फिफ्टी टू, बट यहाँ 53 है, 1 इज द रिमाइंडर, और 1 रिमाइंडर है मतलब कौन सा column, first column, raise to 1 वाला कॉलम फॉर रिमाइंडर 1। तो गाइज 9 के रो में फर्स्ट कॉलम का डिजिट ये कितना आया, 9, तो यहाँ तो पक्का क्या आ जाएगा, 9, यहाँ पक्का आ जाएगा, यानी इस पूरे एक्सप्रेशन का unit digit 9 है। नाउ आ जाओ सेकंड पे, इसमें प्लस साइन है इसलिए प्लस बोल दो। अब आ जाओ सेकंड पे, यहाँ पे अगेन बेस कौन है 123, उसमें यूनिट प्लेस कौन है 3, इसका मतलब ये रो है पक्का, इनमें से कोई तो एक आंसर है 3971। उसमें भी क्या करो, last digit, last two digit को, पावर के लास्ट टू डिजिट कौन है 10, इसको 4 से डिवाइड करो, रिमाइंडर क्या आ रहा है 2, और 2 रिमाइंडर आ रहा है मतलब कौन सा कॉलम, सेकंड कॉलम। तो रो कौन सी पकड़ी थी 3 की, उसमें सेकंड कॉलम यानी 9, 3 के रो में सेकंड कॉलम यानी 9। तो गाइज इसका भी unit digit 9, इसका भी unit digit 9, 9 plus 9 18, but 18 में भी आप क्या लिखोगे, सिर्फ आखिरी डिजिट। तो 9 प्लस 9 18 है, बट 18 में भी आप लिखोगे सिर्फ 8। चमका गाइज, क्लियर है। तो आपने डिक्टो वही प्रोसेस फॉलो करी, यहाँ पे यूनिट प्लेस 9 है तो ये रो पकड़ ली, बराबर, ये रो पकड़ ली। फिर इसमें आपने 53 को 4 से डिवाइड किया, 1 रिमाइंडर आया, इसलिए ये कॉलम पकड़ लिया, इसलिए unit digit आया 9। फिर प्लस है इसलिए प्लस, ये 9 तो हो गया, फिर प्लस, फिर यहाँ यूनिट प्लेस 3 है तो इसलिए ये रो पकड़ी। और 10 को लास्ट टू डिजिट को मैंने कहा ट्रिक, पूरे नंबर को नहीं, 28910 को नहीं, 10 को 4 से डिवाइड करो, रिमाइंडर 2, तो रिमाइंडर 2 आया मतलब ये कॉलम, रिमाइंडर 2 मतलब ये कॉलम को पकड़ो, 3 के रो में ये कॉलम यानी 9, तो 9 प्लस 9 18, बट 18 में भी रिमाइंडर क्या आएगा, unit digit क्या आएगा, 8। हाँ, अगर वही मान लो यहाँ मल्टीप्लीकेशन होता तो यहाँ पर भी मल्टीप्लीकेशन आता, nine into nine eighty one, तो 81 में भी हम क्या बोलते हैं, 1, खत्म। तो एडिशन और मल्टीप्लीकेशन के लिए तो कोई टेंशन नहीं, सेपरेट सेपरेट unit digit निकालो जैसे मैंने निकाला, और ऐड है तो एडिशन कर डालो, मल्टीप्लीकेशन है तो मल्टीप्लाई कर डालो, ठीक है। तो गाइस देखते चलो कुछ क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं, बिना किसी देरी के कुछ क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। और फिर अगर डिवीजन आ जाए, जो कि इसमें एक लास्ट चैलेंजिंग फैक्टर है कि सर डिवीजन आ जाए तो क्या, तो वो हम देखेंगे लास्ट क्वेश्चन में। तो देख लो गाइस, द लास्ट डिजिट, ये तो हलवा है, इसमें तो कोई रेस टू पावर है नहीं। ये जनरली पता है ना, ये टेबल का यूज़ कब करना है आपको, ये टेबल का यूज़ आपने तब करना है जब इस फॉर्म में क्वेश्चन हो, इतना बड़ा नंबर रेस टू इतना बड़ा नंबर, तब ये टेबल का यूज़ करो, है ना। जब इतना ईजी एक्सप्रेशन हो आपके सामने, ये तो हमने देखा, इसमें क्या करना है, सिर्फ दो दो की पेयर बनाओ, यूनिट इंटू यूनिट करो, one into two two, three into four twelve, twelve में भी हम क्या लिखेंगे two, five into six thirty, thirty में क्या आएगा जीरो। एंड गाइज एक बार जीरो आ गया, आपको मालूम है आप मल्टीप्लीकेशन कर रहे हो, तो मल्टीप्लीकेशन में एक बार जीरो आ गया तो वो तो सबको खा लेता है ना, zero into anything is what zero, तो आंसर जीरो ही आना है, समझे। पहले इन दोनों में unit into unit, one into two two, ठीक है, फिर इन दोनों में three into four twelve, twelve में भी हम टू लिखेंगे, फिर इन दोनों में फाइव इंटू सिक्स थर्टी यानी जीरो लिखेंगे, फिर eight into seven, eight into seven fifty six, but हम सिक्स लिखेंगे, एंड ये नाइन अकेला रह गया कैरी फॉरवर्ड। बट गाइज ये मल्टीप्लीकेशन में जब जीरो आता है सबको खा लेता है, तो zero is the answer. Next, अब देखो ये, ये इस टाइप के क्वेश्चन है वो जो मैंने आपसे कहा था। और अब अगर ऐसे क्वेश्चन है तो क्या पूरा टेबल रटोगे, पूरा टेबल लिखोगे? नहीं, आप सिर्फ क्या लिखो, वो जिसके डिजिट आपको लग रहे हैं। जैसे कि अगर मुझे, आपको मालूम है ना ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, हर एक का इंडिविजुअली unit digit निकालो, यानी इसका अलग से निकालो, इसका अलग से निकालो, इसका अलग से निकालो और तीनों में ऐड कर डालो। तो जब मैं इसका निकालूंगा तो हमें पता है कि हमें रो किसकी पकड़ना होता है, जो यहाँ बेस का unit digit है यानी फाइव की। तो चलो five raise to one five, five square five, five cube five, five raise to four sixty five, raise to four तक लेना है, है ना। ये हुआ remainder one, remainder two, remainder three, remainder four. But मुझे बताओ गाइस, क्या आपका कॉमन सेंस आपको ये नहीं बोलता कि सर अगर यहाँ बेस फाइव है तो रिमाइंडर वन आने दो, टू आने दो, थ्री आने दो या जीरो आने दो, है ना। रिमाइंडर वन आने दो, टू आने दो, थ्री आने दो या ज़ीरो आने दो, अगर आपने फाइव की रो पकड़ी है, है ना, यहाँ पे यूनिट प्लेस जो बेस का यूनिट प्लेस है वो फाइव है, तो अगर आपने इसकी रो पकड़ी है तो क्या इस पावर को फोर से डिवाइड करके टाइम वेस्ट भी करने की ज़रूरत है? क्योंकि फोर को अगर आप इस पावर को फोर से डिवाइड करोगे तो जो भी रिमाइंडर आए वन टू थ्री या ज़ीरो, आंसर तो फाइव ही आना है। तो गाइज ऐसे सिचुएशन का फ़ायदा उठाओ, टाइम बचाओ। जब आपको दिख रहा है या यूनिट प्लेस फाइव है तो बिंदास इसका unit digit तो फाइव ही आएगा। आपने देखा ना ऐसे कौन से डिजिट होते हैं, ऐसे कौन से कौन से डिजिट होते हैं, तो ऐसा होता है ज़ीरो वन फाइव एंड सिक्स। देखो जीरो के रो में कोई भी रिमाइंडर आने तो जीरो ही आएगा। वन अगर यूनिट प्लेस है तो वन ही आएगा। अगर किसी नंबर का यूनिट प्लेस फाइव है तो उसकी कोई भी पावर होने दो फाइव ही आएगा। और अगर यूनिट प्लेस सिक्स है तो अगेन कोई भी पावर होने दो सिक्स ही आएगा। तो जब ऐसे कोई बड़े से एक्सप्रेशन आ जाए तो वो बड़े नहीं है, वो हलवा है। बस आपको पता चाहिए कि अगर यहाँ फाइव है तो फाइव के रो में कोई भी रिमाइंडर आने दो, आंसर फाइव ही आएगा। अगेन देखो यहाँ सिक्स है, अभी मैंने बताया सिक्स के रो में कोई भी रिमाइंडर आने दो, आंसर सिक्स ही आएगा। हाँ लेकिन थ्री है। अगला देखो थ्री, सेवेंटी थ्री में यूनिट प्लेस कौन है? थ्री। तो थ्री का क्या था? थ्री रेस टू वन। ये पता है ना कैसे बनता है, रटने की जरूरत नहीं है। अब raise to power three raise to one, three square, three cube, three raise to four. और अब करना क्या है, ये तो थ्री का रो बन गया, अब करना है आपको ये फिफ्टी फोर यानी कि जो बेस है, सॉरी रिमाइंडर है, रेस टू पावर है, रेस टू पावर को फोर से डिवाइड करना है। तो फिफ्टी फोर को फोर से डिवाइड करो। अभी अगर वो बड़ा नंबर होता तो हम सिर्फ लास्ट टू डिजिट को करते, लेकिन ये ऑलरेडी टू डिजिट ही है फिफ्टी फोर। तो फिफ्टी फोर को अगर मैं फोर से डिवाइड करूँ तो टू इज द रिमाइंडर, और टू रिमाइंडर के लिए, टू रिमाइंडर के लिए आप किसको देखते हो? सेकंड कॉलम को। तो रो किसकी देखना है? थ्री की। उसमें रिमाइंडर क्या आया? पावर को फोर से डिवाइड करने के बाद टू, यानी सेकंड कॉलम, तो ये आया नाइन। तो गाइज यहाँ फाइव ही रहेगा, यहाँ सिक्स ही रहेगा, यहाँ नाइन, और इनको एडिशन बोला है तो ऐड कर दो, eleven plus nine twenty, but twenty में भी unit digit कौन है? ट्वेंटी भले ही आया दोनों तीनों का एडिशन, लेकिन हमें लिखना सिर्फ यूनिट प्लेस है, तो जीरो, ट्वेंटी का यूनिट प्लेस इज जीरो, खत्म। ऐसे करना है फटाफट। कम ऑन गाइज, अगेन देखो यहाँ जैसे फाइव दिखा आपको, कोई भी पावर होने दो, इसका इस एक्सप्रेशन का unit digit तो फाइव ही आएगा, टाइम बचाओ। नाउ अब यहाँ थ्री है तो थ्री का बना लो, कैसे बनाते हो? Three raise to one, three square, three cube, three raise to four, या सिंपली थ्री से थ्री से थ्री से थ्री से मल्टीप्लाई करते रहो, है ना। ये remainder one, remainder two, remainder three, remainder zero. तो चलो ये थ्री के केस में अब last two digit five eight one zero को नहीं, सिर्फ आखिरी टू डिजिट कौन है? टेन, उसको फोर से डिवाइड करो, रिमाइंडर क्या आएगा? टू। टेन को अगर फोर से डिवाइड करूँ, फोर टू ज़ार एट, तो ten minus eight two is the remainder. तो थ्री के रो में सेकंड कॉलम यानी नाइन आएगा यहाँ, एंड अब यहाँ पे कौन है? टू, तो चलो टू का भी बना लो, two raise to one, two square, two cube and two raise to, last में क्या लिखते हैं हम? टू रेस टू फोर, तो सिक्सटीन होता है, हम सिक्स लिखेंगे। तो ये बन गया टू का रो।
टू का रो। अब क्या करना है, अगेन पूरे पावर को नहीं, सिर्फ पावर के लास्ट टू डिजिट 53, 53 को 4 से डिवाइड करो, रिमाइंडर क्या है 1, है ना, थर्टीन फोर ज़ार फिफ्टी टू, तो 53 minus fifty two one is the remainder. तो आप 853 को करने की जरूरत नहीं, आप सिंपली क्या कर सकते हो, 53 को 4 से डिवाइड कर सकते हो। अगर आपको ओरली नहीं आ रहा है तो जब तक आप एक्सपर्ट नहीं बनते इस तरह भी कर सकते हो। पूरे नंबर को टाइम वेस्ट मत करो, सिर्फ लास्ट टू डिजिट। तो फोर वन ज़ार, फोर थ्री ज़ार, देखो 1 रिमाइंडर आया, क्वेश्चन से मैं मतलब नहीं। तो 2 का रो हमने बना लिया, उसमें 1 रिमाइंडर, 1 रिमाइंडर यानी first column, 1 remainder, 2 remainder, 3 and 0। तो 1 रिमाइंडर यानी फर्स्ट कॉलम, इधर आया 2। तो गाइज ऐड कर लो, 14 प्लस 2 16, 16 में भी unit digit होता है 6, 16 में unit digit होता है 6, खत्म गाइज, 6 आंसर आया। देख लो अगेन, अगेन 171, अगर यहाँ 1 है तो आंखें बंद करके 1 का रो आपको मालूम ही है, कुछ भी हो जाए 1 ही आएगा, तो यहाँ 1 ही लिखो, प्लस है इसलिए प्लस। अगला क्या है 9, 9 में क्या बनता है nine raise to one, nine square eighty one, nine cube, nine raise to four, है ना, eighty one. Again nine raise to three, seven twenty nine होता है, नहीं भी पता तो इसको 9 से मल्टीप्लाई करो, 9 ही आएगा। अब इस नाइन रेस टू फोर नहीं भी पता इसको 9 से मल्टीप्लाई करो, 81 यानी 1 आया। तो 9 का रो तो बन गया। अब करना क्या है, 25 लास्ट टू डिजिट पावर का, 25 को 4 से डिवाइड किया, 1 is the remainder, 1 remainder यानी फर्स्ट कॉलम। तो 9 के रो में फर्स्ट कॉलम कौन है 9, तो इसका यूनिट प्लेस 1, इसका यूनिट प्लेस 9, दोनों का एडिशन 10, बट 10 में भी unit digit होता है 0, तो 0 is the hero in this question. <clears throat> चलो guys now 11 raise to, अब यार ये तो एकदम ईजी है, क्या करो फिर से हर एक का सेपरेट यूनिट प्लेस निकालो और एडिशन है, तो 11 रेस टू 1 11, बट 11 का unit place 1। Now 12 square बच्चा बच्चा जानता है 144, तो 4 हुआ। 13 क्यूब, अब यार क्यूब है तो आप चाहे तो अपना टेबल भी यूज कर सकते हो, या 13 क्यूब मतलब ही क्या, 13 इंटू 13 इंटू 13, तो देखो 3 इंटू 3 इंटू 3, तो 3 into 3 9, 9 into 3 27, तो हम सिर्फ 7 लिखेंगे, है ना। ये तो सिंपल मल्टीप्लिकेशन वाला एक्सप्रेशन हो गया ना, जहाँ पे आप सिर्फ unit into unit into unit करते हो। Now 14 raise to 4, again आप 4 को 4 से डिवाइड कर सकते हो, 0 रिमाइंडर, तो 4 के रो में 0 रिमाइंडर यानी लास्ट कॉलम देख सकते हो, या फिर 14 रेस टू 4 मतलब 14 का 4 बार मल्टीप्लिकेशन, इस बार थोड़ी बहुत बड़ी पावर है ना, सिर्फ 4 बार, उसमें भी unit into unit, 4 into 4 16, again इन दोनों की पेयर 4 इंटू 4 16, और फिर से इनका मल्टीप्लिकेशन 6 इंटू 6 36, 36। तो 11 raise to 1 11, 1 remainder, 12 square 144, 4 remainder, 13 cube ये रहा आपके सामने, ओरली हो गया 3 इंटू 3 इंटू 3 27 यानी 7, 4 इंटू 4 इंटू 4 इंटू 4 256 मतलब 6।
या फिर आप पेयर वाइज भी कर सकते हो, sixteen sixteen again six into six thirty six. Again मैंने कहा है अगर बेस फाइव है तो कुछ भी पावर हो इसका unit digit फाइव ही आएगा, अगर बेस सिक्स है तो कुछ भी पावर हो इसका unit digit सिक्स ही आएगा। आप टेबल भी देख सकते हो। खत्म। तो यार इन सब का सेपरेट यूनिट प्लेस निकाल लिया। अब इन सब में क्या है, एडिशन, तो ऐड कर लो, one plus four five plus seven twelve plus six eighteen plus five twenty three plus six twenty nine, but twenty nine का भी यूनिट प्लेस क्या है, नाइन। ट्वेंटी नाइन का भी यूनिट प्लेस है गाइस नाइन। फिनिश। नेक्स्ट, अब इसमें कुछ है ही नहीं, सेम क्वेश्चन है, सिर्फ इंस्टेड ऑफ यहाँ पे क्या था, एडिशन थी, तो इन नंबर में आपने ऐड किया था, अब इन्हीं नंबर को क्या करना है, मल्टीप्लाई। जैसे इलेवन रेस टू वन का क्या आया था अभी जस्ट वन फोर, then ये सेवन, फिर ये सिक्स, फिर ये फाइव, फिर ये सिक्स। एंड गाइज मल्टीप्लीकेशन में अगर एक भी जीरो आ रहा है तो सबको खा जाता है, और देखो यहाँ जीरो आ रहा है, सिक्स इंटू फाइव थर्टी, तो इन दोनों का यूनिट प्लेस क्या आएगा, six into five thirty and unit place is zero. बाकी फिर ये सिक्स एज इट इज ले लो, चाहे तो सेवन एज इट इज ले लो, फोर एज इट इज ले लो, वन एज इट इज ले लो, but zero into anything is what, zero. समझा? चलो guys find the unit again, इसका अलग से, इसका अलग से, इसका अलग से, और जो भी आंसर आएगा उनको मल्टीप्लाई कर देना। So this is your homework, must solve करो और आंसर बताना कमेंट में। एंड गाइज ये रहा आज का last question, last but not the least, क्योंकि आप देख रहे हो कि ये थोड़ा हटके है बॉस, यहाँ पे डिवीजन है, मैंने कहा एडिशन है, मल्टीप्लीकेशन है, चक दे फट्टे, सेपरेट सेपरेट जो सीखा है वो अप्लाई करो सेपरेट सेपरेट एक्सप्रेशन पे। एडिशन है तो ऐड करो, मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई करो। लेकिन जब डिवीजन है गाइस तो इतना आसान नहीं है, पहले आपको बाय हुक और बाय क्रुक इसको एडिशन या मल्टीप्लीकेशन में लाना ही होगा, लाना ही होगा। क्योंकि देखो मैंने आपको बताया भी था, अगर मैं ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन कर लूँ, बराबर ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन कर लूँ, तो गाइज देख लो ये एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन क्या आएगा, sixteen two ज़ार thirty two, three carrier, sixteen one one ninety two. तो एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन करने के बाद यूनिट प्लेस क्या आया, टू। मैंने एक्चुअल इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, फिर यूनिट प्लेस देखा टू आया। अगर मैं वैसा नहीं भी करता और हमारे हिंट के, हमारे ट्रिक के हिसाब से सिर्फ यूनिट इंटू यूनिट करता तो भी आंसर क्या आता, मतलब मल्टीप्लिकेशन में फर्क नहीं पड़ता। अगर आप पूरा मल्टीप्लाई करो तो भी वही आंसर आएगा, आप सिर्फ यूनिट इंटू यूनिट करो, टू इंटू सिक्स ट्वेल्व, देखो टू आया फिर भी, टू इंटू सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व का unit digit टू, तो ऐसे भी आंसर टू आ रहा है ट्रिक से, और पूरा मल्टीप्लाई करो तो भी टू आ रहा है। देखो एडिशन में भी ट्वेल्व प्लस सिक्सटीन कितना हुआ, ट्वेंटी एट, तो twelve plus sixteen twenty eight, unit digit is what eight. अगर मैं पूरा ऐड नहीं करता, सिर्फ यूनिट प्लस यूनिट करता, टू प्लस सिक्स एट, देखो फिर भी एट आ रहा है।
बट डिवीजन में ऐसा नहीं होता है। मुझे बताओ ट्वेल्व अपॉन में सिक्सटीन करूँ, है ना, और सिर्फ यूनिट अपॉन यूनिट करूँ तो क्या सेम आंसर आएगा? नहीं। ट्वेल्व अपॉन सिक्सटीन मतलब three by four, zero point seventy five आता है। टू बाई सिक्स कितना आता है? वन बाई थ्री यानी जीरो पॉइंट थ्री थ्री आता है। मुझे बताओ क्या सेम आया? नहीं। यहाँ मैंने पूरा मल्टीप्लाई किया तो भी unit digit two, unit into unit किया तो भी टू, पूरा ऐड किया तो भी unit digit eight, unit plus unit किया तो भी एट। लेकिन डिवीजन में अगर मैं पूरा डिवाइड करूँ ट्वेल्व अपॉन सिक्सटीन तो अलग आ रहा है, और यूनिट अपॉन यूनिट करूँ यानी टू अपॉन सिक्स करूँ तो अलग आ रहा है। और इसलिए डिवीजन में unit digit theorem direct apply नहीं होता, अप्लाई होगा लेकिन डायरेक्ट नहीं, पहले थोड़ा काम करना होगा। काम क्या करना होगा, तो जैसे मैंने कहा बाय हुक और बाय क्रुक, इस डिवीजन वाले एक्सप्रेशन को आपको मल्टीप्लिकेशन या एडिशन में कन्वर्ट करना होगा। तो देखो कैसे, और वो करने का सिंपल तरीका, अगर आपने पिछला लेक्चर मेरा मिस नहीं किया है जहां मैंने आपको method of factorization सिखाया था, तो अगर आपने method of factorization समझा है तो बस वही यहाँ यूज करना है। ये जितने भी नंबर है, क्या एक्सप्रेशन है, ये unit digit निकालना है इसका, twelve raise to fifty five upon है ये, हाँ, twelve raise to fifty five by मतलब upon three raise to eleven plus eight raise to forty eight upon sixteen raise to eighteen. ठीक है, तो ये है वो एक्सप्रेशन जिसका unit digit निकालना है। लेकिन जैसे हमें डिवीजन दिखा हमें समझ गया डायरेक्ट अप्लाई नहीं होगा, तो पहले उसको by hook by crook multiplication addition में कन्वर्ट करना होगा। और वो बाय हुक बाय क्रुक मतलब ही क्या, method of factorization. तो गाइज ये जितने भी ट्वेल्व थ्री एट सिक्सटीन दिख रहे हैं ना, इनको उनके प्राइम फैक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करो, जो हमने पिछले क्लास में सीखा था। जैसे ट्वेल्व का अगर मुझे फैक्टराइज करना है, कैसे सीखा था हमने, सबसे पहला छोटा प्राइम फैक्टर कौन है, टू, तो क्या ट्वेल्व टू से डिवाइड हो रहा है, यस, तो twelve divide by two six, again six two से डिवाइड हो रहा है, yes, six divide by two three, again three three से हो रहा है वन, थ्री टू से तो नहीं हो रहा है, बट थ्री अब कौन से प्राइम फैक्टर से डिवाइड हो रहा है, तो थ्री खुद एक प्राइम फैक्टर है, तो थ्री थ्री से डिवाइड होगा यानी वन। तो ये तब तक करना होता है जब तक वन ना आ जाए, यानी ट्वेल्व का देखो वन लाते लाते हमें क्या क्या प्राइम फैक्टर लगे, टू का दो बार यानी टू स्क्वायर और एक बार थ्री यानी थ्री। इसको बोलते हैं method of factorization, जिसको बहुत ज़्यादा डिटेल में हमने पिछली क्लास में देखा था, लेक्चर नंबर थ्री, तो देख लेना एक बार। तो गाइज ट्वेल्व बन गया टू स्क्वायर इंटू थ्री, बराबर टू स्क्वायर इंटू थ्री, चाहे तो चेक कर लो, two square four into three twelve. उसी तरह ये तो हो गया ट्वेल्व का, थ्री तो खुद एक प्राइम फैक्टर है, छोड़ दो। एट मतलब क्या होता है, एट मतलब होता है टू क्यूब, है ना, टू क्यूब, एंड सिक्सटीन मतलब सिर्फ बेस को, हाँ पावर्स को नहीं, I repeat powers को नहीं, सिर्फ बेस को। तो ट्वेल्व को किया, थ्री को किया, एट यानी टू क्यूब, थ्री तो प्राइम फैक्टर है, एंड सिक्सटीन मतलब क्या, टू रेस टू फोर।
सिक्सटीन मतलब टू रेस टू फोर। चलो गाइस अब देख लो ये सारे फैक्टर हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो ट्वेल्व को हम क्या लिखेंगे, टू स्क्वायर इंटू थ्री, तो बस ट्वेल्व की जगह टू स्क्वायर इंटू थ्री लिखा है, जो कि फोर इंटू थ्री ट्वेल्व ही हुआ, raise to fifty five, raise to power as it is. सिर्फ बेस को हमने फैक्टराइज किया, थ्री खुद एक प्राइम फैक्टर है तो three raise to eleven, now eight मतलब two cube raise to forty eight and sixteen यानी two raise to four raise to eighteen. और गाइज अब यहाँ यूज होगा मेथड ऑफ इंडाइसेस, ठीक है, रूल्स ऑफ इंडाइसेस। जैसे आपने सीखा होगा इंडाइसेस का एक rule, a raise to m raise to n, किसी भी बेस की अगर दो पावर्स है, किसी भी बेस की अगर दो पावर है तो दोनों पावर का क्या हो जाता है, मल्टीप्लीकेशन। मतलब आप इसी को क्या लिख सकते हो, a raise to m n, इसी को आप लिख सकते हो ए रेस टू एम एन। बस गाइस, तो अगर आपको ये तो बेसिक स्कूल से पता है, दोनों पावर अगर किसी सेम बेस की है तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ वही हो रहा है। यहाँ देखो टू का स्क्वायर का रेस टू फिफ्टी फाइव, ये रेस टू फिफ्टी फाइव तो इसके लिए भी है, थ्री के लिए भी है। तो टू का देखो पहले, टू का square raise to fifty five मतलब क्या हो गया, टू इंटू फिफ्टी फाइव एक सौ दस, दोनों पावर को मल्टीप्लाई कर दो तो टू इंटू फिफ्टी फाइव एक सौ दस into three raise to fifty five, क्योंकि थ्री को तो बस ये फिफ्टी फाइव पावर है, यहाँ पे टू को टू भी थी फिफ्टी फाइव भी थी, इसलिए दोनों का मल्टीप्लीकेशन। यहाँ थ्री को कुछ नहीं मतलब वन है, तो one into fifty five fifty five upon three raise to eleven plus again इन दोनों का multiplication two raise to forty eight into three one forty four and two raise to इन दोनों का multiplication four into eighteen seventy two. Guys अब यहाँ पे अप्लाई होगा सेकंड लॉ ऑफ इंडाइसेस, ये फर्स्ट लॉ अप्लाई हुआ, अब सेकंड लॉ देखो, a raise to m upon a raise to n. जब भी दो वैल्यूज में डिवीजन है और इनका बेस सेम है तो पता है आप इसको कैसे लिख सकते हो, याद करो स्कूल में, a raise to m minus n. Division है, बेस सेम है तो आप इसको लिख सकते हो ए रेस टू दोनों पावर का सब्ट्रैक्शन, न्यूमरेटर की पावर माइनस डिनोमिनेटर की, एम माइनस एन। तो गाइज क्या यहाँ पे वही चीज हो रही है, ये two raise to hundred and ten as it is, बराबर, ये two raise to hundred and ten as it is. यहाँ पे देखो बेस थ्री बेस थ्री, मैंने क्या कहा, अगर बेस सेम है तो आप कॉमन बेस ले सकते हो और पावर को सब्ट्रैक्ट कर लो, fifty five minus eleven forty four, m minus n, तो यहाँ एम कितना है ऊपर की पावर फिफ्टी फाइव, एन नीचे की पावर इलेवन, तो three common base raise to fifty five minus eleven forty four. देखो डिवीजन गायब हो रहा है, method of factorization से आपने बेस कॉमन बनाए और अब वहाँ पे लॉ ऑफ इंडाइसेस यूज कर रहे हो। तो two raise to hundred and ten as it is into as it is three raise to ये बन गया fifty five minus eleven forty four plus again यहाँ देखो बेस सेम है टू टू, तो फिर से क्या होगा, कॉमन बेस लेके पावर का subtraction one forty four minus seventy two, तो one forty four minus seventy two हो गया सेवेंटी टू एंड गाइस खत्म। ये बन गया आपका वो एक्सप्रेशन जो मल्टीप्लीकेशन और एडिशन के फॉर्म में है।
है ना, इन दोनों में मल्टीप्लिकेशन, तो इसका अलग से निकालो, इसका अलग से निकालो, दोनों को मल्टीप्लाई करना, फिर इसका अलग से निकाल के ऐड कर देना। बॉडमास, पहले मल्टीप्लिकेशन को सेटल करो, बॉडमास यही सिखाता है, मल्टीप्लिकेशन और एडिशन में पहले इसको सेटल करो, बाद में ये ऐड कर देना। गाइज सेम एक्सप्रेशन है, बट अब हम इसको ऐसा ना लिखते हुए ऐसा लिख रहे हैं। एक्सप्रेशन इन दोनों में रत्ती भर भी फर्क नहीं है। जैसे हम टेन को टेन भी बोल सकते हैं, फाइव इंटू टू भी बोल सकते हैं, ट्वेल्व माइनस टू भी बोल सकते हैं। टेन को टेन बोलो या फाइव इंटू टू बोलो एक ही बात है, या ट्वेल्व माइनस टू बोलो एक ही बात है। उसी तरह गाइज ये सेम एक्सप्रेशन हमने इस तरह से लिखा है, क्योंकि यहाँ पे unit digit theorem direct apply नहीं हो रहा था, तो फैक्टराइजेशन अप्लाई किया, बेसिस को कॉमन किया, इंडाइसेस यूज किया और बाय हुक और बाय क्रुक हमने उसको मल्टीप्लिकेशन एडिशन में कन्वर्ट किया, जो डिक्टो यही वैल्यू रखता है। और अब इस पे हम method of trick of unit digit apply करेंगे। तो गाइज अब देख लो, आपके लिए ये जो एक्सप्रेशन है, है ना, ये जो एक्सप्रेशन है इसमें कन्वर्ट हो गया, जो क्या है two raise to hundred and ten into three raise to forty four plus two raise to seventy two. अब क्या कर लो, अब यहाँ पे बेस देखना है, बेस कौन है, टू और थ्री है, यहाँ पे टू है, मतलब बस टू लगेगा आपको, है ना, और थ्री लगेगा। तो आपको अब कैसे टेबल बनाना है वो आता है। तो टू के केस में two raise to one square cube and raise to four. तो देख लो अब टू के केस में क्या होगा, सबसे पहले टू के केस में रो टू रहेगा, यहाँ बेस सिर्फ टू है, जब दो तीन डिजिट का बेस हो तो आप सिर्फ unit digit लेते हो, लेकिन यहाँ ऑलरेडी सिंगल डिजिट है, तो बेस क्या होगा, टू का रो, और 110 में लास्ट टू डिजिट कौन है, टेन। टेन को अगर फोर से डिवाइड करो रिमाइंडर क्या आता है, two, four two jar eight, ten minus eight, two is the remainder. तो टू रिमाइंडर यानी सेकंड कॉलम, तो टू के रो में सेकंड कॉलम कौन है, फोर, तो यहाँ फोर आ जाएगा। Two raise to hundred and ten, पता नहीं क्या आंसर हो, लेकिन यूनिट प्लेस पक्का क्या आएगा, फोर इंटू नाउ थ्री का बना लो, three raise to one square raise to three raise to four. Again forty four, देखो फोर्टी फोर को अगर मैं फोर से डिवाइड करूँ तो zero remainder, because forty four is completely divisible by four. तो वन रिमाइंडर के लिए ये था, टू रिमाइंडर के लिए, थ्री रिमाइंडर के लिए, जीरो रिमाइंडर के लिए लास्ट कॉलम। तो गाइस जैसे यहाँ पे टू की रो लास्ट टू डिजिट टेन को डिवाइड किया, टू रिमाइंडर आया, हमने टू के रो में फोर लिया। नाउ थ्री की रो देखो ये रही, अब उसमें भी लास्ट टू डिजिट है, टू डिजिट का पावर, उसको फोर से डिवाइड करूँ तो zero remainder, forty four is completely divisible by four, तो जीरो रिमाइंडर में थ्री की रो में कौन है, वन, ठीक है, प्लस अगेन टू की रो, ये रहा टू की रो, एंड सेवेंटी टू को अगर वापस फोर से डिवाइड करूँ तो seventy two is completely divisible by four, तो टू की रो में जीरो रिमाइंडर यानी लास्ट।
सिक्स। टू के रो देखो यहाँ बेस कौन है टू, तो टू के रो में सेवेंटी, अब हमें कॉलम सिलेक्ट करना है तो उसके लिए पावर को फोर से डिवाइड करो, seventy two is completely divisible यानी जीरो रिमाइंडर, तो टू के रो में लास्ट कॉलम जीरो रिमाइंडर वाला सिक्स। तो गाइज इसका इंडिविजुअल unit digit फोर है, इसका इंडिविजुअल वन है, यही सीखा है हमने, सबका इंडिविजुअल निकालो, इसका इंडिविजुअल सिक्स है, एडिशन सब्ट्रैक्शन में कन्वर्ट हो गया, बॉडमास के हिसाब से पहले मल्टीप्लाई करो तो four into one four plus six ten, ten में भी unit digit क्या है zero, four plus six ten, ten का unit digit जीरो खत्म। तो बस this is the extreme case कि ऐसा हो सकता है कि डिवीजन के फॉर्म में आ जाए। जो आपने सीख लिया फैक्टराइजेशन इंडाइसेस यूज़ करो और किसी भी तरह एडिशन सब्ट्रैक्शन में, एडिशन मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में आ गया तो फिर इंडाइस अपना unit digit theorem का जो हमने कंसेप्ट ट्रिक सीखी है वो आप अप्लाई चुटकी में कर सकते हो, है ना। जहाँ पे बॉडमास के हिसाब से अगर दोनों आ गए तो फिर बॉडमास के हिसाब से पहले multiplication and then addition. That's it guys, that's it. This is all about unit digit theorem और कुछ नहीं है, एकदम चमकने वाला टॉपिक है, बहुत काम का टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। कैट में भी ऐसे क्वेश्चन इसके आ चुके हैं और ओमेट में भी आते हैं, तो अच्छे से पढ़ना गाइस।